श्राध्ध एक संस्कृत शब्द जिसका मतलब है श्रध्धा या आदर हिंदू कैलेंडर में एक महत्वपून अनुष्ठान है यह दिवंगत पूर्वजों के प्रती सम्मान और कृतज्यता व्यक्त करने के लिए समर्पित है स्मरण का यह समय अपने वंश से जुडने और अपने पूर्वजों का सम्मान करने का एक अनोखा अवसर प्रदान करता है श्राध्ध जीवित और दिवंगत लोगों के बीच के स्थाई बंधन का प्रमान है श्राध्ध का पालन इस विश्वास में निहित है कि पूर्वजों की आत्माएं अपने वंशजों के जीवन को प्रभावित करती रहती है अनुष्ठानों और प्रसाद के माध्यम से परिवार अपने पूर्वजों से आशीरवाद और मार्कदर्शन चाहते हैं श्राध्ध पीडियों की परस्पर संबधता पर जोर देता है श्राध्ध आमतोर पर पित्र पक्ष के दौरान मनाया जाता है जो हिंदू कैलेंडर में 16 दिनों की चंदर अवधी है परिवार अपने पूर्वजों को प्रार्थना, भोजन और तरपन अर्पित करने के लिए इकठा होते हैं श्राध्ध करके परिवार अपने पारिवारिक बंधनों को मजबूत करना और अपने वंश से अपने संबंध की पुष्टी करना चाहते हैं आर्यमा प्रत्येक ख्षेत्र के अपने अनोखे रीती रिवाज और अनुष्ठान है जो सांस्कृतिक अभिव्यक्तियों के समरिध ताने बाने को दर्शाते हैं। कन्या कुमारी के दक्षिनी सिरे से लेकर हिमालय की तलहटी तक श्राध्य समारो हुस्थानिय परंपराओं की विशिष्ट छाब धारन करते हैं। उत्तरी राज्यों में श्राध्य में अक्सर ब्राह्मन पुजारियों द्वारा किये जाने वाले विश्ट्रित अनुष्ठान शामिल होते हैं। तिल और घी के साथ मिश्रित चावल के गोले से बने पिंडदान पूर्वजों को अर्पित किये जाते हैं। पवित्र ग्रंथों का पाठ किया जाता है और दिवंगत आत्माओं की शांती और कल्यान के लिए प्रार्थना की जाती है। भारत के पूर्वी राज्य सामुदाइक दावतों और धर्मार्थ कार्यों पर ध्यान केंद्रित करके श्राध्ध मनाते हैं। भोजन तयार किया जाता है और ब्राह्मनों और जरूरत मंदों को अर्पित किया जाता है जो कम भागेशाली लोगों के साथ समरिध्ध साजह करने का प्रतीक है पश्चिमी और दक्षणी क्षेत्रों में श्राध्ध समारोह में स्थानीय रीती रिवाजों और पाक परमपराओं को शामिल किया जाता है ये क्षेत्रिय विविधताएं पूरे भारत में श्राध्ध के पालन के ताने वाने को सम्रिध करती हैं झालने को श्राध्ध समारी बढ़र पालने को सम्राध्ध समार्णी अार्ध करता हैं झाल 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 श्राद्ध एक ऐसे अनुष्ठान के रूप में अत्यधिक सांस्कृतिक महत्व रखता है जो पारिवारिक संबंधों को मजबूत करता है और सामुदाइक बंधनों को मजबूत करता है यह परिवारों को एक साथ आने अप्ये गे ए गे टे बे के अपने दिवंगत प्रिय जनों की यादें साजह करने और अपनी साजह विरासत की पुष्टि करने का मंजप्रदान करता है श्राद्ध का पालन सामाजिक संबंधों के ताने बाने को मजबूत करता है श्राध्ध जीवन के चक्रिय स्वभाव और पीडियों की परसपर संबधता की एक शक्तिशाली याद दिलाता है यह परिवार के वंश में उनके योगदान को पहचानते हुए किसी के पूरवजों का सम्मान करने और उनका सम्मान करने के महत्व पर प्रकाश डालता है यह परंपरा, निरंतर्ता और अपने पन की भावना को बढ़ावा देती है भारत के विभिनक शेत्रों में अलग-अलग श्राध्ध से जुड़े अनुष्ठान सांस्कृतिक अभिव्यक्तियों के सम्रिध ताने बाने में योगदान करते हैं श्राध्ध का पालन करके व्यक्ति और समुदाय सांस्कृतिक मूल्यों और परंपराओं के प्रती अपनी प्रतिबधता की पुष्टी करते हैं श्राध्ध सांस्कृतिक निरंतर्ता बनाय रखने और सामाजिक सामंजस्य को मजबूत करने में महत्वपून भूमी का निभाता है श्राध्ध के अनुष्ठान जन्म और मृत्यू के चक्र को प्रभावित करते हैं बहतर पुनर्जन्म सुनिश्चित करते हैं यह जीवन की निरंतर यात्रा को पुष्ट करता है श्राध्ध के प्रसाद दिवंगत आत्माओं को जीविका और पुण्य प्रदान करते हैं यह जीवन और मृत्यू की परस पर संबधता को दर्शाता है श्राध्ध अनुष्ठान अस्तित्व के चक्रिय स्वभाव को स्वीकार करते हैं यह विश्वास शोक मनाने वालों को सांत्वना और भविश्य के जीवन में पुनर मिलन की आशा प्रदान करता है आधुनिक दुनिया में तेजी से सामाजिक और तकनीकी परिवर्तनों के बीच श्राध्ध एक काला तीत परंपरा के रूप में प्रासंगिक बना हुआ है जो पीडियों को जोडता है यह निरंतरता और अपने पन की भावना प्रदान करता है श्राध्ध व्यक्तियों को अपनी विरासत पर रुकने और चिंतन करने का अवसर प्रदान करता है यह परिवार, समुदाय और जीवन के चक्रिय स्वभाव के महत्व की याद दिलाता है श्राध्ध सामुहिक पहचान और साज़ा जिम्मेदारी की भावना को बढ़ावा देता है यह अमासी मानिसा की यह अनुष्ठान की स्थाई शक्ति और अपनी जड़ों का सम्मान करने के महत्व की याद दिलाता है